नवी मुंबई नेटवर्ग इसी से सबक लेते वे आयुक तबी जित बांगर ने इस बार जंबो बैठक लेकर सभी अधिकारियों पर उनकी जवाब दे ही तै की जिसमें मनपाधिकारियों के साथ शामिल थे नवी मुंबई पुलिस आयुक ताले, यातायात विभाग, MMDA, SITCO, PWD, MIDC, MTNL, थाड़े जिलाधिकारी कारियाले, तहसिल कारियाले, सुरक्षाव आरोगी विभाग, प्रादेश एक परिवहन विभाग, रेल्बे प्रबंधक, ABMC Market, महावितरन, Rapid Action Force, BEST, नागरे संदक्षन दल, TBIA, Small Scale Industrial Association, Chemical and Alkali Industrial Society, मच्शिमार आदी, हेल्पलाइन नमबर, बतादे कि इस बैटर के दोरान आयुक तबिजित बांगर ने सभी अगनिशमन केंद्रों में 25 मई से आपदा नियंतरन कक्षि स्थापित करने के आदेश जार कर दिये हैं, नागरे अगर किसी भी प्रकार की समस्या से जूच रहे हैं या कोई समस्या उत्वन हुई है, तो मनपा मुख्याले में 365 दिन, 24x7 कारी रत, मध्यवर्ति आपदा निवारन केंद्र की टोल फ्री नमबर, 1800-222-309 या फिर 1800-222-22310 पर निशोर कुसंपर कर सकते हैं, प्री मौनसून मनपा तयारियां, बतादे कि इस बैटर के दौरान आयुक अभी जदवांगर ने कड़े शब्दों में कहा कि 25 मई के बाद शहर की किसी भी सड़क की खुदाई का काम नहीं होगा, और अगर बिजवी निगम को अत्यावर्षक कारण के लिए अगर लगाने, सिगनल को चालू रखने पर भी विशेद ध्यान दिये जाने की हिदायते उन्होंने संबंधित अधिकारियों को दी हैं, इतना ही नहीं अभी जिद बांगर ने विद्द विभा को हर स्ट्रीट लाइट पोल का निरिक्षन कर सिगनल यंत्रनाओं पर विश ध्यान देने की बाद कहीं, इतना ही नहीं 25 माई तक सभी होल्डिंग पॉंट पस्तित पंप हाउस के फ्लैप गेट की बदली या मरमत करने, साथ ही पंप हाउस में बरसात के दोरान विद्द आप पूर्ती ठप होने के बाद ये पंप हाउस बनना पड़े, इसके लिए 3- चार दिनों की जनरेटर बैक अप रखने का भी आदेश आयुक तबिजित बांगर ने दिया, साथी महा वित्रन को ये भी सुनिश्चित करने को कहा कि पंप हाउस चेशन के यहां विद्युत आपूर्ती खंडित ना हो, इस दिशा पर विशेश फोकस किया जाए, इस संभावित भू संखलन की जगह को चिन्हित करने, खदानों और नालोक से सटेज होपर पटियों को स्थानंतरित करने, संभावित जलजमाव के स्थलों पर परियाप्त पंपों का प्रावधान करने का भी महत्वपूर्ण सुझाव आयुक तबिजित बांगर ने दिया, इ के इन आदेशों को आधिकारी कितनी गम भीरता से लेते हैं और इसकी हकीकत बरसात में खुद बखुद खुल जाएगी